नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2017 की मुख्य परीक्षा के बारे में। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि इस परीक्षा की जो डेट थी वो तय थी 25-26 नवंबर को ये परीक्षा होनी थी, लेकिन अब ऐसी जानकारी मिल रही है इलाहाबाद के सूत्रों से कि ये परीक्षा अब तय समय पर नहीं हो पाएगी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में ऐसा हमेशा हुआ है, ये पहली बार नहीं है। लगभग 50 से 60 परसेंट परीक्षाओं में ऐसा होता है। अभी जो पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा 28 अक्टूबर को हुई है, इसकी भी डेट दूसरी थी, पहले ये 18 या 19 तारीख को होनी थी, फिर उसमें उसको ऐन वक्त में बढ़ाया गया। इसी तरीके से और भी परीक्षा में हो चुका है। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के बारे में रोज़ ऐसा होता है कि इसका रिजल्ट आज आ जाएगा, कल आ जाएगा, लेकिन ये रिजल्ट अभी तक नहीं आया। अगर ये रिजल्ट आ भी जाता है कल या परसों में, तब भी मुख्य परीक्षा कराना आसान नहीं होगा, क्योंकि अभी तो छुट्टियां हैं, 10-12 तारीख तक आयोग की छुट्टियां हैं और उसके बाद में फॉर्म डालना होता है। जब प्री एग्ज़ाम हो जाता है तो उसके बाद में मुख्य परीक्षा के लिए एक फॉर्म डा, डालना होता है, जिसमें डॉक्यूमेंट्स वगैरह और फॉर्म को लोक सेवा आयोग में जाकर के जमा करना रहता है। उस वो जमा करने के बाद में फिर एडमिट कार्ड आते हैं, तो इतनी जल्दी ये असंभव है। तो इसी तरीके की खबर बहुत सारे समाचार पत्रों में भी छपी हुई है और यहाँ पर चर्चा भी बहुत ज़ोरों से चल रही है। आगे बढ़ने से पहले जो नए मित्र जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो पहले आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद में ये बेल आइकन है, इसको भी क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए है। इस चैनल के माध्यम से आप लोग विभिन्न तरीके के वीडियो प्राप्त करेंगे, चाहे वो किसी करंट अफेयर्स से संबंधित हो या किसी नई भर्ती के बारे में। दोस्तों, इसी से संबंधित खबरें अखबार में भी अब आने लगी हैं। जैसे देखिए, ये अमर उजाला की आ, का पेपर है, उसमें लिखा हुआ है कि RO ARO मुख्य परीक्षा का टलना तय, 25, 26 और 27 नवंबर को प्रस्तावित है मुख्य परीक्षा और अब तक जारी नहीं हुआ प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट। अमर उजाला ब्यूरो और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के वर्ष 2018 के कैलेंडर में शामिल ज़्यादातर परीक्षाएं समय से नहीं कराई जा सकी। अब समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2017 की मुख्य परीक्षा का टलना तय माना जा रहा है। यह परीक्षा 25, 26 एवं 27 नवंबर को प्रस्तावित है और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अब तक प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम भी घोषित नहीं किया है। नीचे लिखा हुआ है कि RO ARO 2017 की प्रारंभिक परीक्षा इस साल 8 अप्रैल को आयोजित की गई थी। परीक्षा 21 जिलों के 1146 केंद्रों में हुई थी। परीक्षा के लिए कुल पाँच लाख तैंतीस हज़ार चार सौ सैंतालीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे और इनमें से तीन लाख चालीस हज़ार एक सौ इक्कीस अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे।
और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है कि अगर आयोग प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित भी कर दे तो मुख्य परीक्षा समय से कराना मुश्किल होगा, क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित करने के बाद अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन करने का समय दिया जाएगा। इसके अलावा मुख्य परीक्षा के लिए चयनित अभ्यर्थियों का प्रवेश पत्र बनाया जाएगा और उसे आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड करने के लिए अभ्यर्थियों को कुछ दिन का समय दिया जाएगा। सात नवंबर से दीपावली की छुट्टियाँ शुरू होने जा रही हैं और इसके बाद 12 नवंबर को आयोग खुलेगा और तब मुख्य परीक्षा को महज 12 दिन शेष बचेंगे। ऐसे में RO ARO की परीक्षा टलना तय है। इसी तरीके से एक और परीक्षा थी, उसके बारे में भी लिखा हुआ कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के कैलेंडर में सहायक कुल सचिव परीक्षा 2018 के लिए 7 एवं 8 अक्टूबर की तिथि निर्धारित की गई थी। यह परीक्षा भी समय से नहीं आयोजित कराई जा सकी। सहायक कुल सचिव के 21 पदों के लिए चयन भी अभी आवेदन प्रक्रिया चल रही है। इसके लिए 30 अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन। तो दोस्तों, कुल मिलाकर के ये तय हो गया है कि अब ये परीक्षा समय से नहीं हो पाएगी। फिर भी आप लोग तैयारी करते रहिए, क्योंकि ये अपुष्ट खबरें हैं और एग्ज़ाम कभी भी हो, आपको तैयारी अपनी करते रहना चाहिए। तो ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और जिन मित्रों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत बहुत।